हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आपको बता दूं, हम लोगों ने जो ये ईयरली RoundUp अपना शुरू किया था, आज इसका हम करेंगे पार्ट फोर्थ। अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किए हैं इस साल में जितने भी हमारे फेयर और फेस्टिवल जो है मनाए गए थे उसके ऊपर। सेकंड में हम लोगों ने मिलिट्री एक्सरसाइज पे बात करी थी। थर्ड पे हम लोगों ने बात करी थी जितने भी नेशनल या इंटरनेशनल ग्लोबल लेवल पे जो इंडेक्स या रैंकिंग मिलती है उसके ऊपर हमने बात करी थी। आज हम करेंगे पार्ट फोर, यानी कि first in Indian first in world. जो बच्चे हमारे साथ करंट अफेयर्स देखते हैं, आप लोगों को पता है मैंने बहुत बार इस चीज़ पे स्ट्रेस दिया है कि बहुत बार एग्जाम में क्या होता है, आपको देखने को मिलता है कि बताओ ऐसी पहली कौन सी स्टेट है जिसने ये करा, कौन सा ऐसा पहला इंसान है या पहला ऐसा फर्स्ट पर्सन है जो स्पेस पे गया, या कौन सा ऐसा था। अब यहाँ पे दो तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। एक आपका स्टैटिक का पार्ट आ जाता है जो कि आपका कॉमन है, जो चलता रहेगा कि पहला इंसान कौन था जिसने माउंट एवरेस्ट पे पैर रखा। ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ जो अभी करंट इवेंट्स में आपके यहाँ पे क्वेश्चंस बनते हैं वो आपके कई बार बनते हैं first in Indian first in world पे, जो इसी साल मान लीजिए आपके करंट इवेंट्स में किसी ने पहली बार की हो। जैसे पहली स्टेट कौन सी बनी जो कि आपकी ऑर्गेनिक बनी, ठीक है। उसके अलावा पहली स्टेट कौन सी है जहां पे आपका जो एलपीजी कनेक्शन है सबके पास गया। तो ये क्वेश्चंस बनते हैं, आज हम इसी पे बात करेंगे। तो जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। साथ ही साथ आपको बता दूं, एग्जाम आपके अब टाइम पे हैं। JKPSI का एग्जाम भी आप लोग मान के चले कि सात दिसंबर से शुरू हो जाएगा। पॉजिटिवली ये अप्रोच हमारी भी आपके एंड से चल रही है। कल आप लोगों का होगा TRIPLE S ऐप पे स्टेनोग्राफर का टेस्ट, जो कि आपका फ्री टेस्ट होगा जिसको कोई भी बच्चा अटेम्प्ट कर सकता है। जो एग्जाम आप लोगों का ट्वेंटी नाइन्थ को है। उसके अलावा जो हमारा Mock Test थर्टीन है ये भी आपको कल मिल जाएगा। तो तैयारी करते रहे। साथ ही साथ ये सब चीजें आपको TRIPLE S ऐप पे मिल जाएगी, इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। हमारी ऐप को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पे आपको ये सारे कोर्सेज जो है वो देखने को मिल जाएंगे। अगर आप इसमें से किसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पे। और जो आईओएस यूजर्स हैं या फिर या फिर जो आईफोन यूजर्स हैं, आप लोग क्लास प्लस को डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पे कोड लिख सकते हैं R A F Q O, तो यहाँ पे आपको ये दिख जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। आज की क्लास काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी, तो सब चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। अभी रिसेंटली मोधेरा जो है इसको डिक्लेयर किया गया था इंडिया का पहला twenty four seven solar powered village. देखो अब जिन जिन चीजों पर मैं स्ट्रेस रखता हूं ना, उन चीजों को थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। पेपर में इस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। जो हमारी सोलर पावर्ड आ जाती हैं या फिर हमारी जो रिन्यूएबल एनर्जीज आ जाती हैं, ये काफी ज्यादा न्यूज में है, एग्जाम में भी बहुत बार देखने को मिलती हैं। अब पहला ऐसा विलेज बना है जो कि twenty four seven solar powered village है। आपको इस क्वेश्चन में इस पर्टिकुलर जगह का नाम भी याद रखना। मोधेरा जो विलेज है ये है कहाँ पे है, तो ये जगह है गुजरात में। ये पहला बना है इंडिया का twenty four seven solar powered village. तो जितनी भी चीजें इंडिया फर्स्ट होती हैं ये आपको पेपर में देखने को मिलती है। थोड़ा सा डिटेल में इसके बारे में अगर मैं आपको बता दूं तो जो मोधेरा जगह है गुजरात की, आ, ये अगर आ, बात की जाए ये सन टेम्पल के साथ भी एसोसिएटेड है, या इसी के साथ साथ according to the Gujarat government एक हजार सोलर पैनल जो है वो इंस्टॉल किए गए हैं विलेज के जितने भी घर घर हैं वहां पे। तो जो भी इलेक्ट्रिसिटी विलेज की है वो आपकी सोलर एनर्जी ही है। और इसकी अगर बात की जाए तो they will provide with solar electricity at zero cost. तो ये पहला पॉइंट मोधेरा को याद रखिएगा, पहला क्वेश्चन ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग। इसके अलावा अगर बात की जाए अभी हाल ही में, अब यहां से क्वेश्चन आप लोगों को देख के थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा क्योंकि इसी तरीके का क्वेश्चन आपका लास्ट जो JKPSI का पेपर था उसमें पूछा गया था। अब कौन सी ऐसी इंडियन वुमेन है जो पहली ऐसी बनी है जिन्होंने दो मेडल जीते हैं वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में? तो ये इनका नाम याद रखिएगा, विनेश फोगाट ने इसको जीता है। थोड़ा सा डिटेल में इस पे अगर हम बात करते हैं तो विनेश फोगाट की अगर बात करूं, ये पहली एकमात्र इंडियन वुमेन रेसलर। अब देखो स्पोर्ट्स पर्सन के ऊपर क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, आपको विनेश फोगाट दे दिया जाएगा। जितने भी स्पोर्ट्स पर्सन है वहां पे यही पूछा जाता है कि बताओ ये किस स्पोर्ट्स में इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन में दे दिया जाएगा बॉक्सिंग, रेसलिंग। तो याद रखना विनेश फोगाट रेसलर है और ये इंडिया की पहली ऐसे वुमेन बनी है जिन्होंने दो मेडल जीते हैं, कहां पे? वर्ल्ड चैंपियनशिप में। अब यहां से एक सिमिलर मिलता जुलता क्वेश्चन क्या बनता है, अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सी ऐसी एकमात्र विमेन एथलीट है जिसने ओलंपिक्स में दो बार मेडल जीते हैं, बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर है पीवी सिंधु। पीवी सिंधु ने लगातार दो एडिशंस में मेडल जीते हैं, एक बार ब्रॉन्ज जीता है, एक बार सिल्वर जीता है। इसके अलावा अगर मैं बात की जाए आपसे आपसे अगर पूछा जा सकता है कि बताइए बताओ इस साल के पैरालंपिक में कौन है जिन्होंने दो मेडल जीते, तो यहां पे भी नाम याद रखना अवनी लेखारा इनका नाम है, इन्होंने यहाँ पे इसको जीता है। दोनों के नाम याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स पर्सनैलिटीज हैं, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। कौन सी ऐसी पहली इंडियन वुमेन बनी है जिन्होंने दो मेडल जीते हैं, तो उनका नाम है विनेश फोगाट। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में क्या नाम रखा गया है इंडिया का फर्स्ट नेशनल कोविड नाइनटीन वैक्सीन का जो रिसेंटली डेवलप किया गया है भारत बायोटेक के द्वारा। अब ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है कोविड नाइनटीन के रिलेटेड। आपको पता है बहुत सारी चीजें हुई हैं, हम लोगों ने पिछले साल एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई थी, जितनी भी चीजें थी इस साल नहीं बनाएंगे क्योंकि इस साल ये इतना ज्यादा न्यूज में नहीं था। पेपर में क्वेश्चन अगर आएंगे तो उसी पिछले लेक्चर से आप लोगों के सारे कवर हो जाएंगे जो ईयरली RoundUp 2021 का मैंने बनाया था। अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन बनेगा कि क्या नाम है उसका वैक्सीन का, उसका नाम है इनकोवैक। अब दूसरी चीज क्या है, पेपर में ये भी पूछा जा सकता है कि ये डेवलप किसने किया है, तो ये डेवलप किसके द्वारा किया गया है, ये भारत बायोटेक के द्वारा डेवलप किया गया है, तो इसको याद रखिएगा। साथ ही साथ अगर बात की जाए यहाँ पे इनो इनकोवैक की, तो ये जो है इसको डीजीसीआई के द्वारा अप्रूवल मिल चुका है। तो यहाँ पे दो ही चीजें आपको याद रखनी है। पहला क्या है, पहला नाम आपको याद रखना है इस वैक्सीन का, और दूसरा नाम याद रखना है कि इसको बनाया किसके गया द्वारा गया, डेवलप किसने इसको किया है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं।
Dash became India first state UT to achieve 100% coverage of precautionary dose. अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली ऐसी स्टेट या यूटी कौन सी है जो यहाँ पे बनी है जिसने 100% अचीव कर लिया है कवरेज ऑफ प्रिकॉशनरी डोज को, तो ये कर दिया गया है अंडमान निकोबार आइलैंड के द्वारा। थोड़ा सा और डिटेल में इसके बारे में अगर हम बात करें तो अंडमान निकोबार आइलैंड जो है ये पहली ऐसी स्टेट या यूनियन टेरिटरी बनी है जिसने अचीव करा है इसको। बस इसमें आपको पहली चीज याद रखनी है। साथ ही साथ आपको एक यहाँ पे एक्स्ट्रा पॉइंट बता दूं जो मैंने आपको रैंकिंग में भी बताया था, अंडमान और निकोबार आइलैंड जो है वो इंडिया का पहले स्वच्छ सुजल प्रदेश में आए हैं। फर्स्ट स्वच्छ सुजल प्रदेश क्या, जो स्मॉल स्टेट्स हमारी आती है ना, उसमें इसने टॉप किया है। और क्लीननेस सिटी की अगर बात की जाए, क्लीननेस सिटी लगातार छठी बार कौन सी बनी है, सिक्स टाइम इन अ रो, तो ये सिक्स टाइम जो बनाई गई है वो कौन सी है, वो है इंदौर। तो यहाँ पे इसको याद रखना, इंडिया फर्स्ट सुजल प्रदेश कौन सा है, तो ये भी आपका अंडमान निकोबार आइलैंड ही जो है उसको डिक्लेयर किया गया है। क्लीनेस्ट सिटी अगर पूछी जाएगी तो वो इंदौर है, और अगर पूछा जाएगा कि कौन सी ऐसी पहली स्टेट है जिसने सारे के सारे प्रिकॉशनरी डोसेस को कवर कर लिया है, अचीव कर लिया, तो वो भी आपकी अंडमान और निकोबार आइलैंड ही है। नेक्स्ट पे आते हैं, India first forest university situated in which of the following state. देखो यूनिवर्सिटीज बहुत हैं, कॉलेजेस बहुत हैं, लेकिन इंडिया की पहली क्या बनाई गई है, फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी। और ये क्वेश्चन इसी साल का है, तो ये आपको पेपर में देखने को मिलेगा। कहां पे बनाई गई है, ये बनाई गई है तेलंगाना में। तेलंगाना में इसको बनाया गया है। तेलंगाना में एक और साइट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, रामप्पा टेम्पल, ये भी जरूर आपको देखने को मिलेगा। अभी तक धोलावीरा पे क्वेश्चन बन चुका है। अब ये जो साइट्स मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, धोलावीरा आपकी क्या है, ये आपकी यूनेस्को हेरिटेज साइट्स में आती हैं। फोर्टियथ ये बनी थी इंडिया की। टोटल अगर आपसे पूछा जाए कितनी है, चालीस है, और रामप्पा टेम्पल जो है वो थर्टी नाइन थी। दोनों पिछले साल बनी है, दोनों इंपॉर्टेंट है। अब बात की जाती है यहाँ पे फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी के बारे में, तो इंडिया की पहली फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी जो है ये कहाँ पे बनाई गई है, ये अप्रूव कर दिया गया है तेलंगाना यूनिवर्सिटी के असेंबली के द्वारा, और ये आपकी बनाई जाएगी कहाँ पे, आ, तेलंगाना में। अब इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर बात की जाए यूनिवर्सिटी ऑफ फॉरेस्ट्री की अगर मैं बात करूं, ये पहली बार अपने आप में ही यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। इसके साथ साथ अगर पूछा जाए कि आज से पहले कितनी ऐसी हैं जो इंडिया में ये आप लोगों को देखने को मिलती हैं, तो आज से पहले अगर बात किया जाए आ, कितनी है, तो आज से पहले आपको बता दूं दुनिया में सिर्फ दो थी। अब ये थर्ड एडिशन ऐड हुआ है वो इंडिया में है। अगर आपसे पूछा जाएगा पेपर में दुनिया की पहली कौन सी थी यूनिवर्सिटी ऑफ फॉरेस्ट्री, तो वो आपको देखने को मिलेगी रशिया में, चाइना में, और उसके बाद अब हमारे इंडिया में। इंडिया में कहाँ पे है, तेलंगाना में। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है, पेपर में ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में कौन सा ऐसा बैंक था जिसने ई जो है लॉन्च करना शुरू किया। देखो, बैंक गारंटी बैंक प्रोवाइड करते थे, आ, लेकिन पहली बार क्या हुआ है, पहला बार इस बार एक इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जो है वो जनरेट की गई है। अब पेपर में पूछा जाएगा कि कौन सा ऐसा बैंक है जिसने पहली बार इस चीज को किया है, तो ये आप लोगों को नाम याद रखना है। कौन से बैंक के द्वारा ये सबसे पहली बार किया गया है, ये एचडीएफसी बैंक के बाद द्वारा सबसे पहले किया गया है। ईबीजी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जो सबसे पहली बार लॉन्च की गई है, पहला बैंक कौन सा बना है वो है HDFC bank. HDFC bank ने इसको सबसे पहले लॉन्च किया और ये पहला बैंक बना है इंडिया का जिसने कि ये लॉन्च किया है। किसके साथ पार्टनरशिप में किया है, तो national e governance services limited के साथ मिलके इन्होंने इसको लॉन्च किया है। एचडीएफसी बैंक ने यहाँ पे किया है, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, इंडिया का पहला लिथियम सेल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो है ये इनॉग्रेट किया गया है किस सिटी में, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। लिथियम सेल मैन्युफैक्चरिंग सिटी, ये मैंने आपको हमारे वीकली करंट अफेयर्स में भी पढ़ाया है किस सिटी में लॉन्च किया गया है, तो ये तिरुपति में लॉन्च किया गया है। तिरुपति की अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो जो हमारी minister of state and electronics and information technology है, जिसको MEITY भी हम कहते हैं, राजीव चंद्रशेखर ने यहाँ पे इसको इनॉग्रेट किया था। इंडिया का पहला लिथियम सेल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है ये। तिरुपति कहाँ पे है, तो तिरुपति जो जगह है ये आपकी आंध्र प्रदेश में लॉन्च किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन। इस तरीके के क्वेश्चन पेपर में बनते हैं लिथियम आयन के ऊपर और लिथियम सेल जो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी शुरू की गई है, क्योंकि ये फ्यूचर है, तो ये जितने भी चीजें फ्यूचर पे आती है, फिर अगर हम बात करें रिन्यूएबल एनर्जी की या बाकी सब चीजों की, ये पूछे जाते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में इनमें से कौन सी ऐसी पहली और एकमात्र स्टेट है इंडिया की जिन्होंने अपनी खुद की इंटरनेट सर्विसेज को लॉन्च किया है। देखो, जब हम लोग यहाँ पे अगर बात करूं जे एंड के की, हम लोग जिस टाइम पे यहाँ पे आर्टिकल 370 हटने के बाद हमारे यहाँ पे इंटरनेट बंद था, या फिर हम लोग जब 2G पे जी रहे थे, उस समय केरला के द्वारा एक बिल पास किया गया जिसमें इन्होंने कहा था क्या है, राइट टू इंटरनेट भी आप लोगों का एक फंडामेंटल राइट में इन्होंने इसको कंसीडर किया था। और अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, कौन सी है पहली और एकमात्र स्टेट जिसकी खुद की इंटरनेट सर्विसेज है, तो उसका आंसर है केरला। केरला को आप लोग याद रखिएगा। अब क्वेश्चन को थोड़ा सा और डिटेल में देखो, ये जो चीजें मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं ना, ये आपको जब पीडीएफ मिलेगी ना, बस एक बार रीड करना। जरूरी नहीं है कि आपको सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स दिमाग में छपे होने चाहिए, आप लोगों को बस एक बार रीड करोगे ना तो पेपर में एक्स्ट्रा थोड़ी नॉलेज लेके जाओगे। ऐसे मैं आपको रैंडमली चीजें बताते जाऊंगा, इसका ये है, इसका ये है, वो कोई फायदा नहीं होगा। अब केरला की अगर मैं बात करूं, ये एकमात्र स्टेट बनी है इंडिया की जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है, जिसकी खुद की इंटरनेट सर्विसेज है। पिनराई विजयन ने अनाउंस किया था इसको, Kerala fibre fibre optic network limited करके इसका नाम रखा गया है, तो इसको याद रखना। और साथ ही साथ केरला पहली ऐसी स्टेट है जिसने क्या किया है, खुद का ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, जिसका नाम क्या है, as C S space, C space.
ये दोनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है और इस तरीके के क्वेश्चंस आपको बता दूं आपको सीबीटी एग्जाम में देखने को मिलेंगे, कंफर्म ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। और सीबी सी स्पेस जो है ये इनिशिएटिव है केरला स्टेट फिल्म डेवलपमेंट का, ताकि जितने भी केरला के जितने भी आर्टिस्ट हैं या जो भी हैं वो सब यहाँ पे अपना काम कर सके on the behalf of state government. दोनों नाम याद रखना, सी स्पेस जो एक ओटीटी प्लेटफॉर्म है और साथ ही साथ Kerala optic fibre optic network, और कौन सी पहली स्टेट है जिसने खुद का लॉन्च किया है ये इंटरनेट सर्विसेज, तो वो भी है केरला। ठीक है, तीनों पॉइंट्स यहाँ पे क्लियर है। नेक्स्ट पे आते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन जो है ना, ये क्वेश्चन हम लोगों ने तब भी डिस्कस किया था जब मैंने आपको वीकली करंट अफेयर्स पढ़ाए थे। थोड़ा सा टिल्ट करके क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपसे जरूर पूछा जाएगा। पहला प्रेसिडेंट कौन है जो कि इंडिपेंडेंस के बाद पैदा हुआ है? अभी तक जितने भी इंडिपेंडेंस जो हमारे प्रेसिडेंट रहे हैं वो सब 1947 से पहले के जो है पैदा हुए हैं। पहला इनमें से ऐसा है जो कि इसके बाद हुआ है। कौन है? द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू क्या हमारी फर्स्ट विमेन प्रेसिडेंट है? बताइए, क्या ये पहली है? नहीं, ऐसा नहीं है, ये सेकंड विमेन है। फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट कौन थी? फर्स्ट प्रेसिडेंट थी विमेन प्रतिभा पाटिल। क्या ये हमारी पहली एक आ, ऐसी वो है जो ट्राइबल कम्युनिटी से आती है? तो बिल्कुल हाँ, द्रौपदी मुर्मू पहली ऐसी विमेन है जो कि ट्राइबल कम्युनिटी से आती है। द्रौपदी मुर्मू पहली प्रेसिडेंट है जो कि इंडिपेंडेंस डे के बाद पैदा हुई है। ठीक है, सेकंड, लेकिन याद रखना सेकंड वुमेन प्रेसिडेंट है, यहां पे गड़बड़ मत कर देना। जैसे कि मैंने आपको बताया पहली ट्राइबल वुमेन है जो हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट को जो इस समय होल्ड कर रही है, तो यहां पे ये याद रखना। और साथ ही साथ कई बार आप लोगों ने देखा था कि आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि फोर्टीन्थ कौन है, फिफ्टींथ कौन है, सिक्सटींथ कौन है, तो इस तरीके से याद रखना द्रौपदी मुर्मू जो है ये हमारी फिफ्टींथ प्रेसिडेंट है। पॉइंट इस पे ध्यान रखिएगा। इस तरीके से क्वेश्चंस को तोड़ मरोड़ के जरूर पूछा जाएगा और इस क्वेश्चन के ऊपर तो जरूर पूछा जाएगा। अब आपके लिए होमवर्क क्या है आप लोगों को बताना है, इस समय हमारे वाइस प्रेसिडेंट कौन है, या आप लोगों का होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में इसको लिख के बताइएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाइए। अभी हाल ही में अगर आपसे पूछा जाए कौन सी ऐसी पहली स्टेट है जिसने लॉन्च करा है फर्स्ट एआई पावर डिजिटल लोक अदालत, ये जितने भी क्वेश्चंस हैं आपको बता दूं आज की हमारे ईयरली RoundUp में मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको इस तरीके के किसी ना किसी शिफ्ट में देखने को मिलेंगे। पहली एआई पावर्ड डिजिटल लोक अदालत जो है वो किस स्टेट ने शुरू करी है बताइए। फर्स्ट एआई पावर्ड किसके द्वारा किया गया है इसको बताइए। ये किया गया है राजस्थान के द्वारा। राजस्थान ने अभी रिसेंटली यहां पे अपना पहला लोक अदालत जो है वो किया है इनॉग्रेट, किसके साथ? अब यहां पे अगर आपसे बात करें उदय उमेश ललित जो हैं इस समय national legal services authority chairman, इन्होंने लॉन्च करा है कंट्री का पहला और eighteen all India legal services authorities के द्वारा, जो कि कहाँ पे हुई थी, राजस्थान में हुई थी। इन्होंने इसको शुरू किया है और राजस्थान पहली ऐसी स्टेट बनी है जिसने इंस्टॉल करा है साथ ही साथ L route server for uninterrupted internet services. अब यहाँ पे दोनों पॉइंट, ये जो दूसरा पॉइंट है ना, ये भी आपको याद रखना है। राजस्थान ने एक तो अपना लोक अदालत तो करा ही है साथ ही साथ शुरू, इसके अलावा इन्होंने एल रूट सर्वर को भी जो है पहली स्टेट बनी है जिन्होंने इंस्टॉल करा ताकि ये जो इंटरनेट सर्विस है इससे ये अनइंटरप्टेड रहे। तो यहाँ पे ये दोनों पॉइंट्स को याद रखिएगा, दोनों इंपॉर्टेंट आपसे पूछा जा सकता है। एआई पावर्ड पहली स्टेट कौन सी है जिसने किया है लोक अदालत, वो भी राजस्थान है। और एल रूट सर्वर किसके द्वारा किया गया है, वो भी राजस्थान के साथ द्वारा किया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं। हाँ, ये क्वेश्चन देखो, ये जो ये क्वेश्चन है ना, आज का जो लेक्चर है ये आपके हर एक सेगमेंट में जाएगा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में जाएगा, स्पोर्ट्स में जाएगा, लेकिन जो इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं ना वो ये सब है। अब आपसे पूछा जाएगा इंडिया का पहला indigenously developed light combat helicopter कौन सा है। देखो पहला ये किसका पार्ट आ जाएगा, ये आ जाएगा साइंस एंड टेक का जो हमारा पार्ट आ जाता है डिफेंस टेक्नोलॉजी, उसमें ये क्वेश्चन आपका बनता है। किस तरीके से बनता है, जैसे मैंने आपको बताया एक शिफ्ट में आपको जरूर आईएनएस विक्रांत तो देखने को मिलेगा। आईएनएस विक्रांत क्यों दिखेगा, क्योंकि पहला इंडिजिनसली डेवलप्ड क्या था, एयरक्राफ्ट कैरियर। वैसे ही इंडिजिनसली का क्या मतलब है, जो हम लोगों ने खुद बनाया है, इसमें हम लोगों ने किसी कंट्री से मदद नहीं ली, हम लोगों ने खुद इसको बनाया है। और पहला लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर जो हम लोगों ने बनाया उसका नाम क्या है, इसका नाम क्या है, इसका नाम है प्रचंड। ये किसके द्वारा बनाया गया है, अगर आपसे कभी ये पूछा जाए तो ये जो लाइट ये हमारी जो इंडियन एयरफोर्स को ये मिल चुका है, टोटल 143 हेलीकॉप्टर यूनिट जो है यहाँ पे इसको ऐड कर दिया गया है। और प्रचंड का मतलब क्या होता है, प्रचंड का मतलब होता है फैर्स फियर्स। तो यहाँ पे पहला पॉइंट याद रखिएगा, ये आपसे पूछे जा सकती हैं चीजें कि बताइए जो हम लोगों ने खुद light vehicle light combat helicopter बनाया है इसका नाम क्या है, इसका नाम है प्रचंड। वैसे ही आईएनएस विक्रांत का नाम भी याद रखना। इसके अलावा आप लोगों को निर्भय क्रूज मिसाइल का भी नाम याद रखना है, ये भी हम लोगों ने खुद बनाई है। तो यहाँ पे इन चीजों को याद रखिएगा, पेपर में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में इंडिया का पहला वुमेन ओन्ड इंडस्ट्रियल पार्क जो है वो किस सिटी में बनाया गया है। अब ये क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। India first women owned industrial park जो अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है किस सिटी में लॉन्च किया गया है, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस भी किसी क्वेश्चन में आपको इंडिया दिखता है, फर्स्ट दिखता है और वुमेन दिखता है, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में चला जाता है। पहला वुमेन ओन्ड इंडस्ट्रियल पार्क जो है ये कहां पे बनाया गया है? ये बनाया गया है हैदराबाद में। हैदराबाद में इसको बनाया गया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में अगर बात करें, तेलंगाना के जो इंडस्ट्रीज मिनिस्टर है टी रामा राव, इन्होंने यहाँ पे लॉन्च किया गया था। आ, पहला ये बनाया गया है, तो इसको याद रखिएगा। साथ ही साथ अगर आपको बता दूं, तेलंगाना ने ऑल्सो जो यहाँ पे आपका जो ई वोटिंग सोल्यूशन था स्मार्टफोन के तहत जो इलेक्शंस में कोशिश की गई थी, वो किसने किया था? ये पहला, ये भी तेलंगाना के द्वारा ही हुआ है। तो ये दोनों पॉइंट याद रखना। और ये जो पहला पार्क बनाया गया है इंडस्ट्रियल पार्क जो ओन किया जाएगा, इसमें हंड्रेड परसेंट जो वर्कर्स होंगे या सारी चीजें जितनी भी मैनेज होंगी ये कौन करेगा, ये सब की सब चीजें जो है ये वुमेन ही करेंगी। और इस पार्क को प्रमोट किसने किया है, जो आप देखते हैं फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन एफ एल ओ, ये पॉइंट भी याद रखना किसके साथ मिलके किया है, दोनों चीजें आ सकती हैं, तो यहाँ पे दोनों पॉइंट याद रखना। पहला किसके ने कहाँ पे हुआ है ये hundred percent women owned industrial park, तो ये भी आपको याद रखना तेलंगाना। और तेलंगाना ने ही टी हब 2.0 भी लॉन्च किया है अभी रिसेंटली, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, इंडिया का पहला रॉकेट इंजन फैक्ट्री कहां पे बनी है जिसको ओपन कर दिया गया है, जिसको हाल ही में अभी किया गया है। अब पहला है इंडिया का और क्या है, रॉकेट फैक्ट्री इंजन। तो ये कहां पे किया गया है? ये चेन्नई में किया गया है। ये जो अभी हाल ही में बनाया गया है रॉकेट फैक्ट्री इंजन, ये इसका नाम क्या है और इसको पेरेंट कंपनी कौन है जिसने इसको बनाया है, मैन्युफैक्चर किया है? अग्निकुल कॉस्मोस ने इसको हाल ही में बनाया है। और इन्होंने ही इंडिया का फर्स्ट एवर फैक्ट्री बनाई है जो कि three D printed rocket engine को भी बनाएगा चेन्नई में। पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जितने भी आज का लेक्चर है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं, हाल ही में कौन सी स्टेट, अब ये जैसे ये क्वेश्चन आपका इको पार्क के ऊपर क्वेश्चन बना है, first e waste eco park. अब ये जो चीजें हैं ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला कोई पहला बना है आ, आ, तो कहां पे बन रहा है ये? ये बन रहा है आपका न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली बना रही है पहला ई वेस्ट इको पार्क। बस इसको यहां पे आप लोग याद रखिएगा, ये बनाया जा रहा है किसके द्वारा? नई दिल्ली के द्वारा। नेक्स्ट पे आते हैं, नई दिल्ली के द्वारा अगर हम बात करें तो Delhi government has announce the setting up of India first e waste eco park in Holambi Kalan, जो कि दिल्ली में है। अगर कल को मान लीजिए आपको ऑप्शन में एग्जैक्ट जगह दी जाए तो आपको ये नाम भी याद रखना है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा आपको इसमें बस इतना ही याद रखना। और इसके साथ ही हाँ आपको एक और चीज बता दूं, जो the first centre of excellence for khadi, ये भी आपका दिल्ली में ही बनाया गया है। दोनों चीजें याद रखना। पहला जो सेंटर बनाया गया है ऑफ एक्सीलेंस फॉर खादी, ये भी आपका दिल्ली में है, और साथ ही साथ ई वेस्ट इको पार्क जो है ये भी आपका कहाँ पे है, दिल्ली में ही बनाया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी स्टेट ऐसी है जिसने तेरह एक्सप्रेस वे बनाए हैं, to have thirteen expressway in the nation. तो पहली ऐसी स्टेट है जिसके पास तेरह एक्सप्रेस वे जो है आपको देखने को मिलते हैं। एक आता है आपका हाईवे, हाईवे का एडवांस वर्जन अगर आपको सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो वो आ जाता है आपका एक्सप्रेस वे।
सिंपल लैंग्वेज अगर मैं हमारी देसी लैंग्वेज की बात करूं तो अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि कौन सी ऐसी स्टेट है जिसके पास तेरह एक्सप्रेसवे है? तो इसका आंसर है आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के पास तेरह एक्सप्रेसवे हैं। थोड़ा सा डिटेल में अगर यहाँ पे मैं बात करूं आप लोगों के साथ, तो उत्तर प्रदेश ने अभी हाल ही में पहली ऐसी स्टेट बनी है जिसके पास तेरह एक्सप्रेसवे हैं, जिसमें से कि टोटल लेंथ जो बत्तीस सौ किलोमीटर है यहाँ पे। Work is going on on seven while six expressway are operational. छह जो है अभी बन के तैयार हो चुके हैं। नरेंद्र मोदी ने यहाँ पे अभी रिसेंटली बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे के बारे में इसको इनॉग्रेट किया था अभी जुलाई महीने में। आप यहाँ पे चीज को क्या याद रखना, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ये एक्सप्रेसवे कहाँ से है और ये किसको किसके साथ कनेक्ट करेगा। ठीक है, तो ये यूपी को दिल्ली के साथ करेगा। आ, ये दोनों पॉइंट याद रखना। बुंदेलखंड के साथ साथ आपको ये भी पूछा जा सकता है आ, कि जो आपके कितने एक्सप्रेसवे हैं यूपी में डायरेक्ट, तो तेरह है यहाँ पे। और इंडिया का पहला अमृत सरोवर जो है वो भी इनॉग्रेट किया गया था ministry of minority affairs Mukhtar Abbas Naqvi उस समय थे, अब चेंज हो चुके हैं। होमवर्क लिख लीजिए, बताना इस समय कौन है जिन्होंने इसको कहाँ पे इनॉग्रेट किया था, उत्तर प्रदेश में ही। ठीक है, यहाँ पे इसको याद रखना। अगर आपसे पूछा जाएगा इंडिया का पहला अमृत सरोवर कहाँ पे बना है, तो ये भी आपका बना था उत्तर प्रदेश में ही। दोनों चीजें किस जगह पे, रामपुर में। अभी कितने अमृत सरोवर है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताना। थोड़ा सा मैं काम आपके ऊपर भी छोड़ रहा हूं ताकि आप लोग भी चीजों को डिटेल में पढ़े। Which pharma company recently launch India's first indigenously vaccine developed against cervical cancer? ये सब आपका साइंस एंड टेक का पार्ट आ जाता है। तो किसने अभी हाल ही में डेवलप करा है पहला इंडिजिनसली वैक्सीन जो कि इंडिया ने बनाया है अगेंस्ट सर्वाइकल कैंसर? तो किसके द्वारा किया गया है? ये किया गया है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा। अब सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की अगर मैं बात करूं तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने हाल ही में बनाया। और साथ ही साथ आपके लिए एक और होमवर्क मैं यहाँ पर रखता हूँ। सीरम इंस्टीट्यूट ने कोविड के लिए जो वैक्सीन बनाया था उसका नाम क्या था? आप लोगों को ऑप्शन में दे देता हूँ। एक था कोवैक्सीन और एक था आपका क्या नाम था दूसरे का। आप एक काम करो, आप मेरे को आंसर ही बताओ सीधा, मैं आपको ऑप्शंस नहीं देता क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ना कोविड के रिलेटेड वो यही वाले बनते हैं कि एक इनका वैक्सीन और बहुत ज्यादा न्यूज में था। अभी की अगर बात की जाए सर्वाइकल कैंसर को लेके, तो यहाँ पे जो इन्होंने बनाया है क्यू एच पी वी, ये वाला वैक्सीन भी आपका किसने बनाया है? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा। ठीक है, ये दोनों चीजें आप लोगों के ऊपर, आप लोग इस पे कमेंट बॉक्स पे लिख के बताइएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी ऐसी स्टेट है जिसने पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप जो है उसको बनाया है?
तो देखो पहली इंडियन स्टेट कौन सी है जिसने लिक्विड मिरर टेलीस्कोप बनाया है, तो वो है उत्तराखंड। उत्तराखंड के द्वारा इसको अभी हाल ही में बनाया गया था। और इसको कहाँ पे लगाया गया है? इसको लगाया देवस्थल में, जो कि एक हिल है, कहाँ पे? उत्तराखंड में। अगर कल को डायरेक्ट आपसे लोकेशन पूछी जाएगी कि पहला लिक्विड टेलीस्कोप मिरर टेलीस्कोप कहाँ पे है, तो उसका नाम भी याद रखिएगा, देवस्थल में बना है। देवस्थल किस जगह पे है? उत्तराखंड में है। तो पहला इस पॉइंट को याद रखिएगा, आ, ये आपसे पूछा जा सकता है। The most common liquid used is mercury. अब अगर कल को इस लेवल पे नहीं जाएगा, मान लीजिए किसी शिफ्ट में अगर एग्जामिनर थोड़ा और डिफिकल्ट करने के लिए चला गया, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि इसमें कौन सा ऐसा लिक्विड है जो कि सबसे ज्यादा कॉमनली यूज्ड है, तो वो है मर्करी। ये आपको इंटरव्यूज में ज्यादातर पूछा जा सकता है, आ, बस इसको इतना याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। कौन सी ऐसी इंडिया की पहली स्टेट है जिसने अनाउंस कर दिया है country's first medical city named Indrayani Medicity. अब यहां पे बात करते हैं, अब यहां पे क्वेश्चन क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्या क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। पहली ऐसी इंडियन स्टेट है जिसने अनाउंस कर दिया है कंट्री का पहला कंट्री का पहला क्या है, कंट्री का फर्स्ट मेडिकल सिटी, जिसका नाम किसके नाम पे रखा गया है, इंद्रायणी मेडिसिटी के नाम के ऊपर, ठीक है। इंद्रायणी मेडिसिटी के ऊपर इसको रख दिया गया है। कौन सी है यहाँ पे आंसर बताइए जल्दी से। इसका आंसर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने यहाँ पे सबसे पहले जो है इसको किया है, ठीक है, महाराष्ट्र के द्वारा इसको किया गया है। अगर हम बात करें थोड़ा सा और डिटेल में इस क्वेश्चन पे, तो जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट की अगर बात की जाए तो इन्होंने बजट प्रेजेंटेशन के दौरान यहाँ पे अनाउंस किया था कि कंट्री का पहला मेडिकल सिटी जो है वो सेटअप होगा कहाँ पे, पुणे में, जिसका नाम क्या रख दिया जाएगा, इंद्रायणी मेडिसिटी, ठीक है। इंद्रायणी मेडिसिटी इसका नाम रख दिया जाएगा और कोशिश की जाएगी मेडिकल एजुकेशन जो है वो रिसर्च फैसिलिटीज जो है वहां पे हर एक को प्रोवाइड की जाए। और यहाँ पे इसको बस इतना याद रखना। और अगर हम बात करें पहला organic waste powered EV charging station, इसको भी आप लोग मार्क कर लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये क्वेश्चन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब पहला अगर आपसे पूछा जाएगा ई वेस्ट इको पार्क कहाँ बना है, वो दिल्ली में बना है, ठीक है। अगर आपसे पहला पूछा जाएगा organic waste powered EV charging station कहाँ पे है, तो वो बनाया गया है मुंबई में। ये क्वेश्चन सेकंड वाला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे आप लोग देखते हैं कि कितना ज्यादा स्ट्रेस दिया जाता है इस समय, तो इस तरीके के क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में कौन से ऐसे पहले फुटबॉलर हैं जिन्होंने 700 क्लब गोल्स जो हैं वहां पे कर दिए हैं, और इनमें से एक बच्चा अपना नाम भी ये रख के हमारे सेशंस को हर एक को अटेंड करता है। रोनाल्डो पहले ऐसे बने हैं जिन्होंने 700 क्लब गोल जो हैं वो मार लिए हैं। अब साथ ही साथ यहाँ पे बात की जाए तो आ, कहाँ पे ये खेलते हैं, किसकी तरह से खेलते हैं, इन्होंने अपना 700वां गोल करा था आ, अपना मैनचेस्टर यूनाइटेड प्रीमियर लीग के दौरान।
तो बस आपको इतना याद रखना है किस कंट्री से खेलते हैं, पोर्चुगल से खेलते हैं, बहुत फेमस फुटबॉल प्लेयर हैं, तो इनके बारे में याद रखना। लेकिन इनसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एक और चीज है, अब एक नाम आपको याद रखना है जो कि टॉप तीन स्कोरर्स में यहाँ पे आते हैं। इंटरनेशनल गोल्स की अगर बात की जाए, क्लब गोल्स की बात नहीं कर रहा, इंटरनेशनल गोल्स की बात की जा रही है, तो वहां पे नाम याद रखना सुनील छेत्री जो हमारे इंडियन प्लेयर हैं, उनका नाम याद रखना, वो हमारे टॉप तीन में इस समय आते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के ऊपर। कौन सी कंट्री ऐसी है जिसने पहला वर्ल्ड का hydrogen hydrogen power passenger train जो है जिसको लॉन्च किया? देखो ये पेपर में पूछे जाएंगे, कंफर्म है किसी ना किसी शिफ्ट में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा, इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है। तो कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने पहला hydrogen power passenger train launch की है? मैंने आप लोगों को कहा है, देखो इस तरीके के क्वेश्चन जब आते हैं ना, आप लोग गेस कर सकते हैं चाइना को लेकर, लेकिन चाइना साइंस एंड टेक में सबसे आगे है, ये चीज भी सबको पता है। साइंस एंड टेक की अगर बात की जाए, चाइना सबसे ज्यादा चीजें करती है, लेकिन जिन क्वेश्चंस का आंसर चाइना नहीं है और इस तरीके की चीजें होती हैं वो एग्जाम में और ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, जैसे कि आपका ऑप्शन नंबर वन, इसको किसके द्वारा किया गया है? वर्ल्ड की पहली हाइड्रोजन पैसेंजर पावर ट्रेन किसके द्वारा की गई है? ये की गई है जर्मनी के द्वारा। तो यहां पे इस चीज को याद रखना, जर्मनी इसका सही आंसर है। जर्मनी ने अभी हाल ही में इसको लॉन्च किया था। आ, ये जो पहली आप लोगों ने देखी है world first fleet of hydrogen power passenger train, आ, ये तो ये किया गया है जर्मनी के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में दुनिया का पहला चीता चीता रिहेबिलिटाइजेशन प्रोजेक्ट जो है ये किस कंट्री के द्वारा किया गया है? ये आप लोगों को इसका आंसर कर सकते हैं, ये किया गया है इंडिया के द्वारा। बहुत ही ज्यादा न्यूज में ये था, तो इस पे भी क्वेश्चन कई बार घुमा फिरा के पूछा जा सकता है, क्योंकि बहुत ज्यादा आप लोगों ने देखा होगा हर एक न्यूज चैनल ने इसको कवर किया था। थोड़ा सा डिटेल बात की जाए, सबसे पहला क्वेश्चन जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये जो चीता आए हैं रिहेबिलिटाइजेशन प्रोजेक्ट के तहत, ये आए कहाँ पे है? कूनो नेशनल पार्क में आए हैं। मैंने आपको बहुत बार इसको बोला है, पेपर में डायरेक्ट पूछा जाएगा कूनो नेशनल पार्क है कहाँ पे और कहाँ पे है ये, मध्य प्रदेश में। ठीक है, ये बहुत बार बनते हैं। चीता को यहाँ पे लाए गए थे, किस प्रोजेक्ट के अंडर लाए गए हैं उस प्रोजेक्ट का नाम भी याद रखना है, प्रोजेक्ट चीता के अंडर इसको यहाँ पे लेके आए गए हैं। और ये पहला, दुनिया का पहला क्या था, intercontinental large wild carnivore translocation project था। तो ये दुनिया का जब पहला बन जाता है तो नाम याद रखना, पेपर ऑप्शन ने सीधा आपको दे दिए जाएंगे, ऑप्शन दे दीजिएगा प्रोजेक्ट चीता, इस तरीके से आपको दे दिए जाएंगे। तो यहाँ भी छोटी छोटी चीजें आप पूछा जाएगा कि कितने चीता लाए हैं, ये भी याद रखना, कहां से लाए हैं, नामीबिया से लाए हैं, इसको भी याद रखना। तो ये चीजें आपको आ जाती हैं। अब चीता को एक्सटिंक्ट घोषित कर दिया गया था इंडिया में किस साल में, 1952 में। अब यहां से कोशिश की जाएगी कि वापस से इनका जो रिहेबिलिटाइजेशन प्रोजेक्ट है इसके तहत इसको लेके आए। तो ये प्रोजेक्ट अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, घुमा फिरा के तोड़ मरोड़ के बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में तो नहीं पूछेंगे, बट इस तरीके से आपको जो इंपॉर्टेंट बन सकते हैं उस पर मैंने सर्कल कर दिया है। पहला कहाँ पे आया है, कूनो नेशनल पार्क कहाँ पे है, प्रोजेक्ट का नाम क्या है, दुनिया का पहला था, टोटल कितने थे, किस कंट्री से आए हैं और इंडिया में कब डिक्लेयर कर दिया गया था, ये सारे पॉइंट्स याद रखिएगा, ठीक है। क्या नाम रखा गया है पहली लैब मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का to receive BIS certification? What is the name of the first lab manufacturing company to receive BIS certification? इसका आंसर है तमिलनाडु पेट्रो प्रोडक्ट्स लिमिटेड। ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एक बार गो थ्रू कर लेना। इसको किसने दिया? बीआईएस क्या होता है? ये होता है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स के तहत इसको आ, मिल गया है। लेकिन ये ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों बनता है? ये दुनिया का पहला linear alkyl benzene manufacturing company है। ऑप्शंस में क्या होगा, पेपर में क्या होगा, डायरेक्ट अगर बाय चांस ये पूछा गया कि बताओ दुनिया की पहली कौन सी है, तो यहाँ पे इसका नाम याद रखना। जब भी कोई चीज पहली होती है, अगर दुनिया में पहली और इंडिया में की चीज है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट बनती है। नेक्स्ट पे आते हैं, Which city has become the first city in the world to implement 100% paperless strategy in government functioning? अब यहां पे क्वेश्चन देखिए क्या है, दुनिया की पहली ऐसी कंट्री है जिसने 100% अपने आप को क्या कर दिया, पेपरलेस। किसमें? गवर्नमेंट की फंक्शनिंग में। यानी कि आप लोगों ने किसी भी गवर्नमेंट ऑफिस में इंडिया में गए होंगे, आपने देखा होगा फाइल्स के ढेर के ढेर लगे होते हैं। तो यहाँ पे पहली कंट्री ऐसी बन चुकी है जिसने क्या किया है, पहली सिटी बन चुकी है कि जितना भी आपका गवर्नमेंट के काम है वो सब अब आपके डिजिटली होंगे। पेपरलेस स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हुए इन्होंने किया है। कौन है? इसका आंसर है दुबई। दुबई ने इसको अभी हाल ही में किया है और दुबई पहली ऐसी कंट्री बनी है जिसने क्या किया है, गवर्नमेंट ऑफिस को खासतौर पे हंड्रेड परसेंट पेपरलेस कर दिया डिक्लेयर। तो यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी ऐसी पहली एयरलाइन है जो कि यूज करेगी सोलर एविएशन फ्यूल को? आज के आज के इस पर्टिकुलर लेक्चर में ना बहुत सारी इतनी चीजें इंपॉर्टेंट हैं कि आपको किसी ना किसी तरीके से पेपर में दिखेंगी। उनमें से ही एक ये है, सोलर एविएशन को किसने यूज किया है सबसे पहले एज अ फ्यूल, जिसने सोलर एविएशन फ्यूल को यूज किया है तो वो है स्विस एयरलाइंस। स्विस एयरलाइंस ने अभी हाल ही में सबसे ज्यादा सब पहली बार किया है इसको यूज। अब आपसे पूछा जाएगा स्विस एयरलाइंस जो है या उसकी पेरेंट कंपनी कौन सी है, तो लुफ्थांसा ग्रुप है और उन्होंने पार्टनर किया था सिंथेटिक फ्यूल ग्रुप सिनहेलियन के साथ। तो यहाँ पे दोनों याद रखना। और इनका जो यहाँ पे है फ्यूल, इसका क्या रखा गया है, सन टू लिक्विड फ्यूल। तो बस यहाँ पे दो पॉइंट याद रखना कि पहली कौन सी थी जिसने यूज किया है, तो वो है स्विस एयरलाइंस। नेक्स्ट पे आते हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है एक बार पेपर में। दुनिया का पहला three D printed steel bridge जो है हाल ही में ओपन कर दिया गया था पब्लिक के लिए। तो ये किस जगह पे हुआ है? ये एम्स्टरडैम में हुआ है और शायद ये क्वेश्चन भी आपको एक बार पेपर में पूछा जा चुका है और ये पहली बार हुआ था, पिछले साल जुलाई में हुआ था, लेकिन ये काफी इंपॉर्टेंट है, एक बार पेपर में आ चुका है तो इसीलिए हम इसको यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, जिसमें पहली बार जो चीजें हुई हैं उसको मैंने यहाँ पे डिक्लेयर कर, डिस्कस करने की कोशिश की है। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अभी एक क्विक रिवीजन हम लोग यहाँ पे करेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम इस लेक्चर को जो है वो ख़त्म करेंगे। लेकिन लेक्चर ख़त्म करने से पहले मैं आपको दो तीन चीज़ें यहाँ पे बताऊंगा। अब जैसे पहली बार जो चीज़ें होती है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्विक रिवीजन को। सबसे पहली चीज़ हम लोगों ने डिस्कस जो करी थी, यहाँ पे आप लोग जल्दी से अब पानी वगैरह पी लीजिए। अब हम लोग क्विक रिवीजन करेंगे, आप लोगों ने आंसर करने हैं तो थोड़ा सा तैयार रहना। सबसे पहली बात अगर मैं यहाँ पे करूँ, ट्वेंटी फोर सेवन पावर्ड विलेज कौन सा था जो कि सोलर एनर्जी पे चलेगा, तो उसका नाम क्या था? उसका आंसर है आपका मोधेरा, जो कि आपका कहाँ पे है? गुजरात में है। पहली वुमेन स्पोर्ट्स पर्सन कौन सी है जिन्होंने दो मेडल जीते हैं वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में, तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है विनेश फोगाट, ठीक है। आ, पहला नेसल कोविड नाइनटीन वैक्सीन का नाम क्या है? इनको वैक। इसके अलावा हम लोगों ने देखा था स्वच्छ सुजल प्रदेश की अगर बात करूं मैं यहाँ पे एक और चीज, स्वच्छ सुजल प्रदेश की अगर मैं बात करूं, मैंने आपको ये अब थोड़ा सा पूछूंगा कौन सा था, ये था आपका अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। इसके अलावा अंडमान निकोबार आइलैंड न्यूज में था, क्यों था? क्योंकि ये क्या बन चुका है, ये बन चुका है जिसने हंड्रेड परसेंट क्या अचीव किया है प्रिकॉशनरी डोजेस को, ठीक है। आ, इसके अलावा पहला कौन सा बैंक है जो कि इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी देगा? ये है H D F C bank है। आ, पहला लिथियम सेल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट कहां पे बनेगा? ये कहां पे हम लोगों ने देखा था? तिरुपति। तिरुपति किस जगह पे है? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश के बाद अगर मैं बात करूं, हम लोगों ने जो भी हाल ही में अपना पहला लाइट कॉम्बैक्ट हेलीकॉप्टर डेवलप किया है, उसका नाम क्या था? उसका नाम था प्रचंड, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि एक और चीज अभी इंपॉर्टेंट हुई थी, फर्स्ट हाइड्रोजन फ्यूल बस कहां पर लॉन्च की गई है? पहली हाइड्रो इंडिजिनियसली डेवलप्ड है साथ में, ये इस वर्ड पे ध्यान रखना, ये पुणे में की गई है। हम लोगों ने मुंबई में क्या देखा था, आ, पहली इलेक्ट्रिक डबल डेकर बस भी चलाई गई थी। अगर डबल डेकर बस की बात की जाएगी, देखो यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन फ्यूल बस कहाँ पे है? पुणे में है। और अगर कल को पूछा जाएगा electric double decker bus, double decker bus वैसे ज्यादातर आपको मुंबई में देखने को मिलती है, तो याद रखना ये मुंबई में थी, यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। कौन सी ऐसी स्टेट है जिसके बाद तेना एक्सप्रेस वे है? वो है यूपी, ठीक है। इसके बाद हम लोगों ने देखा था आ, हमारे यहाँ पे इंडिपेंडेंस के बाद कौन सी है पहली जो बनी थी, फर्स्ट ट्राइबल प्रेसिडेंट कौन थी? द्रौपदी मुर्मू थी। आ, साथ ही साथ एक और चीज आपको बताता हूँ, एक और क्वेश्चन था जो काफी इंपॉर्टेंट था। हाँ, रॉकेट फैसिलिटी को हम लोगों ने डिस्कस किया था, थ्री डी प्रिंटेड इंजन को लेके, वो कहाँ पे बनेगा? वो चेन्नई में है, ठीक है। First all women industrial park जिसमें हंड्रेड परसेंट जो काम करेंगे वो वुमेन होंगी, वो कहाँ पे बना गया था बताइएगा? राजस्थान में। और उसका नाम क्या है? राजस्थान महिला निधि अगर पूछा जाए तो, ठीक है। उस जगह का नाम भी ये रखा गया था, ये मैंने तब नहीं बताया। तो यहाँ पे ये चीजें पूछी गई थी। इसके साथ साथ राजस्थान की बात करूं तो फर्स्ट एआई पावर्ड लोक अदालत, ये भी हम लोगों ने देखी, इंडिया की पहली यहाँ पे थी। आ, इसके अलावा और जो चीजें देखी थी, तो चलो मैक्सिमम, हाँ एक चीज यहाँ पे मिस हो गई थी। देखो, पहला बालिका पंचायत कहाँ पे बनी है? अब ये कुछ पार्ट्स ऐसे हैं जो मैं आपको वो बताऊंगा जो मुझे याद आते रहेंगे। फर्स्ट बालिका पंचायत कहाँ पे बनी है? ये बनी है गुजरात में, इसको मिस मत करना, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहली गुजरात में बनी है बालिका पंचायत। और गुजरात की ही अगर मैं यहाँ पे आप लोगों से अगर बात करूं तो अमृत सरोवर अगर पूछा जाए आपसे, पहला अमृत सरोवर कहाँ पे है? अभी तक तो बहुत ज्यादा बन गए हैं, लेकिन पूछा जाएगा पहला अमृत सरोवर कहाँ पे बना है? ये बना है रामपुर में। रामपुर कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। इसको भी हम लोगों ने यहाँ पे किया। मुंबई की अगर बात करूं मैं यहाँ पे, तो मुंबई में हम लोगों ने देखा था क्या बना था, इंडिया का पहला organic waste powered EV station. और वहीं इको ई वेस्ट वाला हम लोगों ने जो देखा था, ई वेस्ट इको पार्क कहाँ पे बना है? वो दिल्ली में बना था, ठीक है। आ, तो बस इतनी ही चीजें थी अभी तक जो याद आ रही है, जो रिवीजन के तौर पे आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। थ्री डी ब्रिज हम लोगों ने देखा कि कहाँ पे बना है, प्रिंटेड स्टील ब्रिज, वो हमारा हम बना था एम्स्टर्डम में। तो ये सब चीजें आप लोगों को बस याद रखना है। हाँ, अगर आपसे कभी कभी पूछे कि फर्स्ट एयरपोर्ट कौन सा है, किसके लिए, फ्लाइंग कार्स के लिए जो बना है या फिर ड्रोन्स के लिए बनाए, ये कहाँ पे है? अब जो मैं पूछूंगा ये कुछ चीजें ऐसी जो लेक्चर में डिस्कस नहीं हुई बट इंपॉर्टेंट है, थोड़ी पुरानी न्यूज है लेकिन पूछी जा सकती है। ये कहाँ पे है? पहला एयरपोर्ट जो फ्लाइंग कार्स और ड्रोन्स के लिए यूज बना था वो बना है यूनाइटेड किंगडम में, ठीक है। यहां पे इसको याद रखना, ये चीजें पूछी जाती हैं। और पहली गवर्नमेंट कौन सी है जो हंड्रेड परसेंट पेपरलेस हुई है? वो बनी है आपकी दुबई या फिर यूएई में। ये पहली सिटी कौन सी है? दुबई जो है अभी हाल ही में यहाँ पे बनी है। पहली कौन सी ऐसी है जो कि सोलर एविएशन फ्यूल यूज करेगी?
सोलर एविएशन फ्यूल किसके द्वारा यूज किया जा रहा है, किस एयरलाइन के द्वारा? स्विस एयरलाइंस के द्वारा, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाएगा, मान लीजिए लास्ट क्वेश्चन, इसको खत्म करेंगे, आ, पहली कंट्री कौन सी ऐसी बनी है जिसने कि खुद का एक कूलिंग एक्शन प्लान जो है वो बनाया है? बताओ इसका आंसर क्या होगा, ये आपका होमवर्क है। कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने पहला खुद का कूलिंग एक्शन प्लान है जो है वो बनाया है? चलो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं आजकल जाते जाते लास्ट का, इसका आंसर है इंडिया। और अगर आपसे पूछा जाएगा हाइड्रोजन पावर पैसेंजर ट्रेन किसके द्वारा बनाई गई है, पहली ट्रेन पैसेंजर ट्रेन किसके द्वारा बनाई गई है? ये बनाई गई है आपकी जर्मनी के द्वारा। सबसे ज्यादा गोल किसके द्वारा किया गया? 700 क्लब गोल्स रोनाल्डो के द्वारा। तो ये बेसिक चीजें थी जिसको हम लोगों ने डिस्कस करा, रिवीजन क्विक रिवीजन भी हो चुकी है। I hope आपको ये लेक्चर सीरीज पसंद आ रही है। बहुत सारे लोगों ने अभी बहुत सारे लोगों ने देखते देखते ये सब चीजें शुरू कर दी हैं आप लोगों को पढ़ाना। तो देखो जहां से ज्ञान मिलता है आप लोग बटोरते चलो। मेजर ये पार्ट है कि पेपर में आप लोगों को ये चीजें हेल्प करे। हमारा इनिशिएट हमारा टारगेट सिर्फ वही है। बीच में बहुत सारे लोग भी सेम चीजें कर रहे हैं आप लोगों के लिए, तो बहुत अच्छी चीजें लगती है। ऑल द बेस्ट, पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो, जितनी कर सकते हो करते रहो। Mock Test 13 आ जाएगा, इसको ध्यान से अटेम्प्ट करना। अगर आप लोगों को कोई भी इश्यू या प्रॉब्लम आ रही है आप इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, हम आपकी क्वेरीज को रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो चलो मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। पार्ट फिफ्थ कल हम लोग इसको डिस्कस करेंगे और ऐसे ही ईयरली RoundUp मैं आपको 8 से 10 लेक्चर्स में सारा खत्म करवा दूंगा। ठीक है, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, good night, take care.